हेलो फ्रेंड्स, Poonam's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ शिमला मिर्च और आलू की सूखी सब्जी की रेसिपी। ये सब्जी टिफ़िन में देने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि ये सब्जी कम समय में बन जाती है, सूखी सूखी सी बनती है और रोटी पराठे के साथ बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए शिमला मिर्च और आलू की सब्जी की रेसिपी शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है दो शिमला मिर्च, तीन छोटे साइज़ के आलू, दो मीडियम साइज़ के प्याज और एक टमाटर। तो सबसे पहले हम सब्जियों को काट लेंगे। पहले शिमला मिर्च काट लेते हैं। शिमला मिर्च के हम चारों साइड्स को चाकू से इस तरह कट करके अलग कर लेंगे। इस तरह कट लगा लेने से शिमला मिर्च बहुत आसानी से कट जाती है और वेस्टेज भी बहुत कम होता है। शिमला मिर्च की साइड को तोड़कर हम इस तरह रखते जाएंगे और बीच वाले हिस्से को हम अलग कर देंगे। अब एक एक टुकड़े को हम लंबाई में इस तरह से काट लेंगे। बहुत पतले टुकड़े हमें नहीं काटना है, इन्हें हम थोड़ा मोटा मोटा ही काटेंगे। तो इस तरह से मैंने सभी शिमला मिर्च काट ली है और अब हम आलू को भी काट लेंगे। आलू को भी हम शिमला मिर्च की तरह लंबाई में काटेंगे। जैसे पटैटो वेजेस बनाते हैं उसी तरह से हम आलू को लंबाई में काटेंगे। कोशिश करें कि सब्जियों को एक जैसे काटें। एक जैसे काटने में सब्जियां दिखने में अच्छी लगती हैं। तो आलू और शिमला मिर्च कट गए हैं। इसके बाद एक प्याज को हम बारीक टुकड़ों में काटेंगे और एक प्याज को लंबाई में और बड़े टुकड़ों में काट लेंगे। अब यहाँ पर मैंने लिया है आधा इंच ग्रेटेड अदरक, पाँच कली ग्रेटेड लहसुन और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और टमाटर को मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया है। तो कटिंग चॉपिंग हो गई है, तो चलिए सब्जी बनाते हैं। अब गैस पे रखेंगे कढ़ाई और इसमें डाल देंगे एक टीस्पून जीरा, दो हरी इलायची डालेंगे और तीन टुकड़े दालचीनी के। हम यहाँ सब्जी के लिए भुना मसाला बना रहे हैं, तो 30 से 40 सेकंड के लिए इन्हें हमें लो टू मीडियम फ्लेम में भून लेना है। ध्यान रहे मसाला ना जले, नहीं तो मसाला कड़वा हो जाएगा और इनके फ्लेवर भी चले जाएंगे। तो देखिए मसाला भुन गया है और इनमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इन्हें ठंडा करके दरदरा पीस लेंगे। इसके बाद कढ़ाई में चार टेबलस्पून तेल डाल देंगे और तेल को हम दो मिनट के लिए गर्म होने देंगे। अब तेल गर्म हो गया है तो अब हम इसमें कटे हुए आलू डाल देंगे। अब आलू को हमें थोड़ा समय लेकर अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। आलू को हम मीडियम फ्लेम में लाल कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर आलू को हमें 80% तक कुक कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर आलू में लाल कलर आ गया है। इसी तरह से हमें आलू को फ्राई कर लेना है। तो आलू फ्राई हो गए हैं, इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
इसके बाद हम शिमला मिर्च को फ्राई कर लेंगे। तो बचे हुए तेल में हमने शिमला मिर्च डाल दी है। अब शिमला मिर्च को भी हम एक से डेढ़ मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ शिमला मिर्च फ्राई हो गई है। अब हम इसमें बड़े कटे प्याज डाल देंगे और अब शिमला मिर्च को हम प्याज के साथ दो मिनट तक और फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए, शिमला मिर्च और प्याज भी फ्राई हो गई है। इन्हें भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब बचे हुए तेल में हम ऐड कर देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और जीरे को हम थोड़ी देर के लिए क्रैकल होने देंगे। अब जीरा भुन गया है, अब हम इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को ऐड कर देंगे। अब हम इन तीनों को एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें बारीक कटा प्याज ऐड कर देंगे। अब प्याज को हम गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए, प्याज भी यहाँ पर गोल्डन कलर की हो गई है। तो अब हम इसमें बारीक कटा टमाटर ऐड कर देंगे। साथ ही स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और इसके बाद सूखे मसाले ऐड करेंगे। एक teaspoon Kashmiri red chilli powder, half teaspoon हल्दी पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। कश्मीरी रेड चिली पाउडर के बदले आप यहाँ रेगुलर मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हम सभी मसालों को टमाटर के साथ भून लेंगे। मसालों को हम तब तक भूनेंगे जब तक टमाटर पूरी तरह से सॉफ्ट न हो जाए। अब हम मसाले को तीन मिनट के लिए लो फ्लेम में ढककर पकाएँगे। तीन मिनट हो गए हैं, अब हम इसका ढक्कन हटाएँगे और मसाले को एक बार मिक्स कर लेंगे। मसाला ड्राई लग रहा है, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और दो मिनट के लिए मसाले को और भून लेंगे। अब मसाला बहुत अच्छी तरह से भुन गया है, इसी तरह से हमें मसाले को भूनना है। अब इसी टाइम हम इसमें फ्राई किए हुए आलू और शिमला मिर्च को ऐड कर देंगे और अब शिमला मिर्च और आलू को मसाले में मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आलू और शिमला मिर्च को मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसे ढककर लो फ्लेम में पाँच मिनट के लिए कुक कर लेंगे। अब पाँच मिनट बाद ढक्कन को हटाकर सब्जी को एक बार चला लेंगे। अब चेक कर लेते हैं कि आलू पके हैं कि नहीं। तो देखिए आलू बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे भुने हुए मसाले का पाउडर और साथ में ऐड करेंगे बारीक कटा हरा धनिया और इन दोनों को हम सब्जी में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। भुने मसाले की वजह से सब्जी में से बहुत ही बढ़िया खुशबू आने लगी है। ये सब्जी बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी है। सुबह की जल्दबाजी में भी आप इसे तैयार कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी शिमला मिर्च और आलू की सूखी सब्जी। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और सब्जी को सर्व कर लेंगे। रोटी पराठे के साथ टिफ़िन में देने के लिए ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है।
और डिनर में भी जब लगे कि क्या बनाएं क्या बनाएं, तब इस रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये शिमला मिर्च और आलू की बहुत ही सिंपल और टेस्टी सब्जी? अगर रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दें। और अभी तक आपने मेरे चैनल Poonam's kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में।